इंडिया नियूस के डिजिटल प्लाटफॉर्म पर आप सभी का बहुत स्वागत है आपके साथ मैं रश्नाबंसल खालिस्तान को पनाह देने वाले कैनेडा को आज उसी के साथ विश्वास घात करते हुए देखा जा रहा है कैनेडाई पीम जस्टिन टूडो ने एक नया फर्मान जारी कर दिया है जिसके बाद से वहां रह रहे है सिखो को तगड़ा जटका लगा है भारत के खिलाफ खालिस्तानियों को शरंड देने वाले जस्तिन टूडो ने अब खालिस्तानियों को ही दे दिया है तगड़ा जटका दरसल कैनेडा के पीम जस्टिन टूडो ने एक फैसला लिया है जिससे वहाँ पर रह रहे विदेशी लोगों को जबरदस जटका लगा है जस्टिन टूडो ने सुमवार को घोशना की कि कैनेडा में अस्थाई नौकरी करने वाले विदेशियों की संख्या कम की जाएगी आपको बता दें कि कैनेडा में लगभग 20 लाख भार्तिय रहते हैं जिसमें ज्यादतार सिख लोग रहते हैं कैनेडा शुरू से ही कटर 35 सिख खालिस्तानियों का समर्थन करता रहा है और भारत के खिलाफ जहर उगलता रहा है लेकिन टूडो के स्पैसले से सबसे जाला दिक्कत वहां रह रहे हैं सिख समुदाय के लोगों को ही होने वाली है क्योंकि कैनेडा में ज्यादतर भारतिय सिख हैं जो महाँ पर छोटे मोटे कारोबार और कंपनियों में काम करते हैं लेकिन टूडो ने सोमवार को सोशल मीडिया अकाउंट एक्सपर एक पोस्ट किया और बताया कि अस्थाई विदेशी लोगों की नौकरी में संख्या अब घटा दी जाएगी और उसके मताबिक जो कैनेडा में रहने वाले लोग हैं यानि कि जो कैनेडाई हैं उन्हें ज्यादा तवज्जो दी जाएगी इस फैसले के बाद से खालिस्तानियों को मानो साथ सूंग गया है जो अपने आपको सिखों का हितैशी बताते फिरते थे